History of RSS दोस्तो 1925 में एक डॉक्टर ने एक और्गिनाइजेशन बनाया जिसका एम था हिंदू सोसाइटी को बिटिश अट्रोसिटीज के अगेंस्ट तयार करना उस टाइम पर किसी ने भी नहीं सोचा था कि ये चूटा सा और्गिनाइजेशन आगे चल कर वर्ल्ड का सबसे बड़ा नौन गवर्नमेंट और्गिनाइजेशन बन जाएगा जी हाँ, हम बात कर रहे हैं राश्ट्रिय स्वयम सेवक संग यानि RSS की जो 2025 में 100 साल की हो जाएगी RSS, ये एक ऐसा नाम है जिसका जिक्र होते ही राजनीती के गलियारों की धड़कन बढ़ जाती है ये समाज के भीतर कहीं न कहीं देश के सबसे बड़े परिवार के तौर पर अपनी पहचान करवाता है लेकिन यहाँ सवाल ये नहीं है कि RSS का मतलब क्या है सवाल ये है कि RSS क्या एक सामाजिक संगठन है या भिराजनेतिक ये सांस्कृतिक तौर पर काम करता है या फिर राजनीतिक तौर पर या फिर इसका कुछ और ही काम है तो चलिए जरा पीछे चलती हैं कुछ इतिहास के पन्नों को टटोल लेती हैं और जानते हैं RSS का इतिहास क्या है और इसे क्यों बनाया गया साथ ही ये भी कि आज इसका जिकर करना इतना इंपोर्टेंट क्यों है आएए शुरू करते हैं History of Rastrius W.M. सेवक संग RSS साल 1907 ये वो दौर था जब बंगाल में आजादी के संगर्ष के लिए क्रांतिकारियों ने अनुशीलन समिती के नाम से एक क्रांतिकारी संगठन खड़ा किया नागपुर से डौक्टर की पढ़ाई करने आए केशव राम बलराम हेट गिवार भी इस संगठन का हिस्सा बने और जील भी गए दादा भाई नौरो जी ने उस वक्त गरम सोच के नायक लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक को कॉंग्रिस में आने का न्योता दिया तो हेट गिवार भी कॉंग्रिस में उनके साथ ही आ गए हेट गिवार ने कॉंग्रिस के साथ काफी समय तक काम किया लेकिन 1917 में टर्की के खलीफा की गद्दी छिंजाने के विरोध में पूरे हिंदुस्तान में खिलाफत मूव्मेंट की शुरुआत हो गई और गांधी जी की अगवाई में कॉंग्रिस ने भी इसका समर्थन किया लेकिन डॉक्टर हेट गिवार को कॉंग्रिस द्वारा खिलाफत मूव्मेंट से जुडने वाली बाद परिशान कर रही थी उन्हें ये बात अंदर ही अंदर चुब रही थी क्योंकि उन्होंने इसे मुस्लिम तुष्टी करण की राजनी थी माना हनाकि नाराजगी के बाद भी डॉक्टर हेट गिवार कॉंग्रिस का हिस्सा बने रहे बलकि 1922 में नागपुर कॉंग्रिस अधिवेशन और 1925 के कोलकता अधिवेशन में भी डॉक्टर हेट गिवार मौजूद थे लेकिन इस घटना के बाद डॉक्टर हेट गिवार के दिमाग में कुछ और ही चल रहा था उन्होंने अब मन बना लिया था कि वे एक ऐसी संस्था को फॉर्म करेंगे जो हिंदूओं की हितों को लेकर चले और आगे बढ़े उन्होंने इसकी शुरुआत अपने घर से ही की कहा जाता है कि शुरुआत में डॉक्टर हेट गिवार को सुनने के लिए सिर्फ बारा लोग ही पहुँचे थे लेकिन बारा से बारा सो बनने में वक्त नहीं लगा धीरे धीरे समय बदलता गया और एक समय ऐसा भी आया जब हजारों की संख्या में लोग डॉक्टर हेट गिवार के विचारों से प्रभावित होने लगे थे और इसी के साथ अब संग की स्थापना का रास्ता साफ नजर आ रहा था डॉक्टर हेट गिवार के लिए ये काम इतना आसान नहीं था इस रास्ते में कई सारी प्राब्लम्स पैर पसारे खड़ी थी कहा जाता है कि डॉक्टर हेट गिवार जी ने खुद शाखा लगाना शुरू किया शाखा में योग, सूर्य नमसकार, लाठी ट्रेनिंग के साथ-साथ intellectual discussion को भी शामिल किया गया धीरे धीरे लोग डॉक्टर हेट गिवार की बातों से प्रभावित होने लगे और उनके इस अभियान में जुडने लगे कुछ ही समय में शाखा में आने वालों की संख्या कई गुना बढ़ गई अब समय आ गया था जब डॉक्टर हेट गिवार ने संख को ओफिशल रूप देने का सोचा डॉक्टर हेट गिवार ने साल 1925 में नागपुर में विजय दश्मी के दिन RSS की बुनियाद रख दी धीरे धीरे महराष्ट के कई इलाकों जैसे नाशिक, पूने, अमरावती, यावतमाल में संख ने अपने पैर जमाने शुरू कर दिये और महराष्ट के साथ-साथ मध्य भारत में भी शाखा का विस्थार होना शुरू हो गया लोगों का शाखा के साथ जोड़ना किसी बदलाव से कम नहीं था ये कैसा बदलाव था, जिसको बनाया तो समाजिक काम करने के लिए था लेकिन आगे चल कर ये राजनीती का वो गोल चक्कर बना, जिसके चारूं तरफ ही राजनीती का ताना बाना बुना जाना था संग में लोगों की संख्या लगातार बढ़ रही थी लेकिन महराष्ट के बाहर अभी भी संग का कोई खास असर नहीं था संग विस्तार के लिए तयार था और महराष्ट के बाहर पैरपसारने का मौका तब मिला जब डॉक्टर हेट गिवार को 1930 के आसपास बनारस हिंदू युनिवरसिटी जाने का मौका मिला डॉक्टर हेट गिवार बी एच्यू आए और पंडित मदन मोहन मालविये से बात की पंडित मदन मोहन मालविये ने बी एच्यू परिसर में संग का ओफिस खोलने के लिए पोमिशन दे दी बी एच्यू में डॉक्टर हेट गिवार की मुलाकात MSC की पढ़ाई कर रहे माधव राओ सदाशिव राओ गोलवालकर से हुई गोलवालकर बी एच्यू में पढ़ाते भी थे इसलिए उन्हें सब गुरु जी कहा करते थे गोलवालकर डॉक्टर हेट गिवार के माध्यम से ही संग में अक्टिव हुए और उसके मेंबर बने लेकिन 1940 में डॉक्टर हेट गिवार की मृत्य हो जाती है और सर्व सहमती से RSS की कमान गोलवालकर को सौंप दी जाती है गोलवालकर की लीडिशिप में RSS की विचार डेली, कोलकाता, चेनाई और लाहोर के साथ-साथ पूरे देश में फैला शुरू होते हैं आईए अब जानते हैं कि RSS कैसे काम करता है और इसकी शाखाएं कहां-कहां फैली हुई है Organizational Setup of RSS RSS की Constructive Arrangement की बात करें तो RSS 11 पार्ट में बटा हुआ है Hub यानि केंद्र, Region यानि क्षेत्र, Province यानि प्रांत, Department यानि विभाग, District यानि जिला, तालुका, Town यानि नगर, Block यानि खंड, Circle यानि मंडल, Gram, Branch यानि शाखा वहीं अगर RSS की Branch यानि शाखा की बात करें तो ये पाँच तरह की हैं पहला, प्रभात ब्रांच, इसमें Morning में सभी की Meeting होती है, दूसरा है Evening Branch, तीसरा ब्रांच है Night Branch, फिर आता है Milan, मिलन यानि वीक में एक या दो बार होने वाली Meeting और आखिर में आता है संग मंडली, संग मंडली मंथ में होने वाली Meeting को कहा जाता है दोस्तों आपको ये जानकर हैरानी होगी कि संग में करीब एक करोड से ज्यादा trained members हैं संग परिवार के अंडर 80 से ज्यादा छोटे बड़े संगठन आते हैं अकेले उत्तर प्रदेश में RSS के 8000 से ज्यादा ब्रांच हैं केरला जैसे state में जहां हिंदू population कम है वहां भी RSS के करीब 5000 ब्रांच हैं ये तो बात हुई देश के अंदर की वहीं दुनिया के 40 से ज्यादा countries में RSS की 57000 ब्रांच हैं इसके साथ ही इन सभी ब्रांच हैं डेली 50 लाख से ज्यादा members आते हैं देश की हर तहसील और साथ हजार गाउं में हर रोज संग की ब्रांच हैं आप सोच रहे होंगे ये ब्रांच हैं तो बता दें कि ब्रांच या शाखा सुबह शाम होने वाली meeting को कहा जाता है जो किसी भी खुले ground में एक घंटे की लगती है इन ही ब्रांच इस को RSS की बुनियाद माना जाता है और इसी वजह से इतना बड़ा RSS संगठन चल रहा है यहां रोज सुबह शाम शाखा का आयोजन होता है जहां सारे volunteers एक दूसरे से मिलते हैं इस दौरान सभी prayer करते हैं योग और games खिलते हैं साथ ही ये लोग prayer और cultural aspects पर चर्चा भी करते हैं इसके साथ ही यहां सरसंग चालक को चुना जाता है और हर सरसंग चालक अपने next सरसंग चालक को announce करता है Presently RSS के सरसंग चालक श्री मोहन भागवत हैं बता दें कि जो संग में अपने मन से आता है उन्हें स्वयम सेवक कहा जाता है इसके अलाबा अगर हम इसके विस्तार की बात करें तो आज पूरे world में RSS की करीब 55 subsidiary organizations हैं जैसे भारतिय जनतापाटी, बजरंग दल, हिंदू जागरण मंच, इंडियन फामर्स असोसियेशन, हिंदू स्वयम सेवक संग, राष्ट्र सेविका समिती, All India World Council, विद्या भारती, सरस्वती शिशु मंदिर, वनवासी कल्यान आश्रम, मुसलिम नाशनल फोरूम, नाशन सिक संगत, वर्ल्ड डायलोग सेंटर, स्वदेशी जागरण मंच, लगू द्योग भारती, विवेक अनंद केंद्र, इंडियन लेवर यूनियन, सेवा भारती, विश्व हिंदू परिशद, एट सेटरा, लेकिन RSS का काम क्या है और भारतिय समाज में इसका क्या योगदान रहा है, आईए जानते हैं, इन में में मैगजीन, ओगिनाइजर और पंच जन्या है, इसके अलावा संग टीनेजर्ज और चिल्डरन के लिए देवपुत्र नाम की मैगजीन भी निकालता है, अगर बात करें RSS के अभी तक के योगदान की, तो भारत में कश्मीर विलय के वक्त, जब नहरू सरकार कु ये डेली लेटर भेजा था, इसके अलावा दादरा और नगर हवेली और गोआ के भारत में विलय के दौरान भी संग ने बहुत इंपोर्टेंट रोल प्ले किया था, बाइस जुलाई 1954 को दादरा को पोचुगीज से मुक्त कराया गया था, अठाइस जुलाई को RSS लीडर वकनकर की लीडरिशिप में स्वयम सेवक्स ने नारोली पुली स्टेशन पर हमला बोल दिया, और पोचुगीज स्टाफर्ज को ओवर पावर करते हुए उन्हें सेरेंडर करने के लिए मजबूर कर दिया, लिबरेशन फोर्स को इस तरह आगे बढ़ता देख, पोचुगी और लिबरेशन फोर्सेस के बाकी मेंबर्स सिल्वासा की तरफ मार्च करते हैं, पोचुगीज भाग जाते हैं और स्वयम सेवक्स दू अगस्त 1954 की सुबह पोचुगीज का फ्लैग उतार कर भारत का तिरंगा यहां फैर आते हैं, इस तरह पूरा दादरा नगर हवेली पो एड्मिनिस्ट्रीशन की हेल्प, आमी का खाने का इंतिजाम करना और साथ ही साथ आमी फैमिलीज की हेल्प करने जैसे काम आरेसस द्वारा किये गए, उनके इस काम को पूरे देश के लोगों ने अप्रिशियेट किया, आरेसस के इस काम को देखते हुए, पीम नेहरू ने 1963 के रिपब्लिक डेपरेट फंक्शन में इस्पैशली आरेसस को इनवाइट किया, दो दिन के नोटिस पर तीन हजार स्वयम सिवक ने अपनी यूनिफॉर्म में राजपत पर मार्च पास्ट किया, इतना ही नहीं, 1965 में इंडो पाक वोर के दौरान भी ततकालीन पीम लाल चास्त्री ने संग को याद किया था, उस वक्त घायल जवानों को सबसे ज्यादा ब्लड संग के ही स्वयम सिवकों ने दिया था, साथी कश्मीर में एस ट्रिप्स से स्नो हटाने का काम भी संग के स्वयम सिवकों ने ही किया था, इसके अलावा 1971 में औरिशा में आए भयानक साइकलोन से लेकर भोपाल गैस ट्रैजिडी तक 1984 में सिख दंगों से लेकर गुजरात अथक्वेक, सुनामी किटैस्ट्रफी, उत्राखंड फ्लड्स और कारगिल वार में घायल लोगों के रेस्क्यू आपरेशन्स तक संग ने आगे आकर अपनी सेवाईं दी हमेशा संग ने आगे फोर फ्रंट में खड़े हों लोगों की सेवा की है और सिर्फ इंडिया ही नहीं, इवन नेपाल, श्री लंका और सुमात्रा में भी संग ने अपनी सेवाईं दी है RSS द्वारा इतना सब करने के बावजूद वो हमेशा कंट्रोवसी में फंस्ती रहती है उस पर हमेशा से राजनीती में हस्तक शेप करने के इल्जाम लगते रही है और इसे सरकार द्वारा बैन करने की मांग उठती रही है आईए जानते हैं इसे कब-कब बैन किया गया है दोस्तों समय समय पर RSS आलोचना और विवादों में घिरता रहा है पहली बार जब 1948 में नाथुराम गोडसे ने महत्मा गांधी की हत्या कर दी तो पंडित नहरू ने इसके लिए RSS को जिम्यदार ठहराया और इसे बैन कर दिया गया दूसरी बार 1975 में इंदीरा गांधी ने जब देश में नैशनल इमरजनसी लगाई थी उस वक्त भी RSS पर बैन लगा दिया गया था तीसरी बार 1992 में जब बाबरी मस्जिद को गिरा दिया गया उस वक्त RSS को बैन किया गया हम कह सकते हैं कि एक सामाजिक संगठन होने के बावजूद RSS का हमेशा से इंडियन पॉलिटिक्स से गहरा नाता रहा है आईए RSS और इंडियन पॉलिटिक्स के इस कनेक्शन को समझने की कोशिश करते हैं आजादी से पहले और आजादी के बाद भी RSS पॉलिटिक्स से न चाहते हुए भी जुड़ा रहा है 1975 में इमरजन्सी के वक्त RSS का नाम बड़े लेवल पर पॉलिटिक्स में दिखा इसके अलावा ये भी बहुत कम लोग जानती हैं कि राजीव गांधी को भी एक वक्त पर RSS के आगे जुगना पड़ा था दरसल ये बात 1989 की है जब राम जन्म भूमी को लेकर छिड़े विवाद में राजीव गांधी को अपनी सत्ता जाती दिखाई देने लगी थी उस वक्त राजीव गांधी ने RSS से अयोध्या को लेकर बात करने की कोशिश की थी लेकिन RSS ने राजीव गांधी से किसी तरह की बात करने से मना कर दिया था संग उस समय अयोध्या को राजनीती में नहीं घसीटना चाहती थी जिसके बाद राजीव गांधी सत्ता से बेदखल हो गए इधर लाल कृष्ण आडवानी ने वीपी सिंग की सरकार का साथ दिया लेकिन वीपी सिंग ने जब रेजरवेशन का दाव खेला तो सारे पासे पलट गए इस वक्त संग को एक बड़ा जटका लगा जटके में ही सही संग को ये महसूस हो गया कि राजनीती को अयोध्या जाना ही होगा इस दोरान रेजरवेशन की आग फैली तो राजनैक हल चल मच गई संग भी एक्टिव हुआ और विश्व हिंदू परिशद के साथ मिलकर अयोध्या राम जन्म भूमी अंदोलन में साथ देने का फैसला कर लिया दोस्तो राजनीती की वजह से RSS हमेशा अलोचना से घिरा रहा है ऐसा इसलिए क्योंकि RSS वीर सावरकर की आइडियोलोजी फालो करता है जिसकी वजह से अलोचकों ने हमेशा से संग को राइट विंग फाशिस्ट रैडिकल हिंदू ओगिनाइजेशन कहा है जबकि RSS पुलिटिकल अपीस्मेंट के खिलाफ हिंदूों के हितों को उठाता है देखा जाए तो RSS की कोई सेट मेजर फिलोसोफी नहीं है लेकिन RSS चार तरह की में फिलोसोफी को फालो करता है पहला अखंड भारत RSS का मानना है कि आदिकाल से बांगलादेश, पाकिस्तान, श्रिलंका, मियनमार, अफगानिस्तान और इरान तक भारत फैला हुआ था ये सब अखंड भारत का हिस्सा है दूसरा है इंटेग्रिल हुमनिजम ये फिलोसोफी दीन दयाल उपाध्याई जी ने दी थी इस फिलोसोफी के अंतरगत इंसानियत को सबसे आगे रखने की बात कही गई है साथी ग्रामीन विकास, सोशल डिवेलपमेंट और रियलिस्टिक मॉडल को अपनाने पर जोर दिया गया थर्ड है हिंदुत्व यानि हिंदू धर्म को सर्वोच्च मानना RSS का मानना है कि भारत में निवास करने वाले सभी लोग कहीं न कहीं हिंदू धर्म के ही फॉलोवज है संग तिरंगे की जगह भगवा ध्वज को अपने कारिक्रम में यूज करता है इसी वजह से उसके ओफिस पर तिरंगा नहीं फैराया जाता अक्सर इस वजह से RSS कंट्रोवसी में फंसता रहता है RSS सबसे उपर भगवा ध्वज को मानता है RSS समय समय पर राजनीती में भी एक्टिविटी दिखाता रहता है BJP में कई बड़े लीडर्स संग से ही निकले हैं अब चाहे वो लेट श्री अटल बिहारी वाजपई हों लाल कृष्ण आडवानी हों हमारे होम मिनिस्टर अमिट शाह हों या फिर देश के पीम नरेंद्र मोधी इसलिए इनके कारियों में संग की आइडियोलोजी की छाप देखना कोई हैरानी की बात नहीं कही जा सकती कंक्लूशन तो दोस्तों एक कमरे से स्टार्ट हुआ ये संग आज पूरे भारत में ही नहीं बलकि पूरी दुनिया में फैला हुआ है आज RSS 97 येर्स का हो चुका है दुनिया में शायद ही किसी संगठन की इतनी आलोचना हुई होगी जितनी RSS की हुई है लेकिन इसके बावजूद RSS आज भी अपने विचारों को लेकर डिटर्मेंट है और अपने मौटों को लेकर आगे बढ़ रहा है आज RSS की पॉपिलेरिटी इतनी ज्यादा है कि आप भारत के किसी भी कोने में हो आपको इसके होने का एहसास हो ही जाएगा